Dear student, आज हम डिस्कस करेंगे five most important reasoning question का बारे में। क्वेश्चन नंबर वन, यहाँ में देखिए तीन पार्ट है, ऊपर में एक पार्ट और नीचे दो पार्ट। ऊपर का एक पार्ट में एक नंबर और नीचे दो नंबर। तो इसमें देखिए एट्टी फोर, फोर्टीन, ट्वेल्व, या इसमें देखिए eighty one, eighteen, nine, eighty eight, question mark eleven. तो इसको सॉल्व कैसे करें देखिए, करेंगे नीचे का जो दो पार्ट है इससे हम लोग मिलाएंगे एट्टी फोर। तो नीचे को देखिए फोर्टीन मल्टीप्लाई ट्वेल्व, फोर्टीन और मल्टीप्लाई ट्वेल्व is equal to कितना होता है one sixty eight, one sixty eight, one sixty eight को हम लोग क्या करेंगे टू से डिवाइड करेंगे। टू से डिवाइड करने में कितना होगा एट्टी फोर। ये देखिए एट्टी। सबसे पहले ये जो फोर्टीन और ट्वेल्व है इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, करके उसको फिर टू से डिवाइड करना पड़ेगा। डिवाइड करने से ऊपर का जो नंबर है वो मिल जाएगा। तो सेकंड में देखिए eighteen multiply nine is equal to one sixty two, eighteen और नाइन मल्टीप्लाई करने से वन सिक्सटी टू। इसको हम लोग क्या करेंगे टू से डिवाइड करेंगे। टू से डिवाइड करने से कितना होगा एट्टीन, एट्टी वन। तो यहाँ में देखिए एट्टी वन। तो इसको भी हम लोग ऐसे करेंगे। तो इसमें देखिए नीचे क्या है क्वेश्चन मार्क मल्टीप्लाई इलेवन। तो इसमें देखिए question mark multiply eleven is equal to कितना एट्टी एट, एट्टी एट। तो इसके हम लोग क्या करते हैं टू से डिवाइड। तो अभी देखिए हम लोग ये क्वेश्चन मार्क को निकालेंगे। तो question mark is equal to इसका नीचे क्या है वन है, वन से इलेवन मल्टीप्लाई कर दीजिए क्योंकि ये इस तरफ है वो उस तरफ, तो ये क्या होगा मल्टीप्लाई is equal to ऊपर में एट्टी एट और ये इलेवन वन जा इलेवन, और ये इसका जो नीचे टू है ये जाके क्या होगा राइट साइड का इसका साथ मल्टीप्लाई होगा, तो एट्टी एट इंटू टू ऐसे होगा। तो अभी देखिए ये question mark is equal to eighty eight का साथ टू मल्टीप्लाई करने से कितना होगा वन टू एट जो सिक्स, सिक्स वन सेवेंटी सिक्स। इसको फिर हम लोग क्या करेंगे इलेवन से डिवाइड, इलेवन से डिवाइड करने से कितना होगा सिक्सटीन। तो ये क्वेश्चन मार्क में क्या होगा ये सिक्सटीन होगा। तो option number A, option number A is correct. Question number two, एक सर्कल है, सर्कल के अंदर एक नंबर है और बाहर में चार नंबर है। तो ये सर्कल में देखिए वन टू थ्री सेवन अंदर में वन सिक्सटी नाइन, इस सर्कल का बाहर वन टू थ्री फाइव अंदर में वन ट्वेंटी वन। तो इस सर्कल का बाहर वन फोर फाइव सिक्स और मिडिल में ये क्वेश्चन मार्क है, इसको निकलना है। तो ये आर आर बी एग्जाम में आया था टू थाउजेंड फाइव में, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है लेकिन बहुत ईजी है। तो इसको देखिए ये सर्कल का जो बाहर है, ये बाहर का जो जितना नंबर है उसको हम लोग क्या करेंगे एट फर्स्ट ऐड करेंगे, one plus two plus three plus seven, इसको फिर हम लोग क्या करेंगे स्क्वायर करेंगे। तो one plus two plus three plus seven whole square is equal to देखिए two three six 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 twelve thirteen. तो यहाँ में कितना हो रहा है ऐड करने से टोटल थर्टीन, तो thirteen square, thirteen square is equal to कितना वन सिक्सटी नाइन, ये देखिए वन सिक्सटी नाइन। तो इसको भी ऐसे करेंगे one plus two plus three plus five whole square तो eight nine ten eleven, eleven square, eleven square is equal to one twenty one, ये वन ट्वेंटी वन। तो इसको भी हम लोग ऐसे करके निकालेंगे। तो one plus four plus five plus six whole square. तो यहाँ में देखिए सिक्स और फाइव इलेवन, इलेवन और four fifteen, sixteen, sixteen square, sixteen square is equal to कितना, टू फिफ्टी सिक्स। तो इसका जो आंसर होगा क्या होगा, two fifty six. Option number, option number D is correct. Question number three, ये भी एक सर्कल है, सर्कल के बाहर चार नंबर है और अंदर में एक है। तो इसको देखिए two three four two forty eight, two six eight four three eighty four, two four two three question mark. तो ये भी आर आर बी एग्जाम में आया था टू थाउजेंड फोर में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए इसको, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, एट फर्स्ट बाहर में सर्कल के बाहर जितने हैं सबको हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो two into three into four into two, देखिए थ्री टू ज़ा सिक्स इंटू फोर टू ज़ा एट, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, ये देखिए फोर्टी एट मिल गया। तो इसको भी हम लोग ऐसे करेंगे, two into six into eight into four, six two ज़ा ट्वेल्व, थर्टी टू, एट फोर ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू और ट्वेल्व मल्टीप्लाई करने से कितना होगा, थ्री एट्टी फोर। ये देखिए थ्री एट्टी फोर मिल गया। तो इसको भी हम लोग ऐसे करेंगे, two multiply four multiply two multiply three, four two ज़ा एट, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट। इसका जो सर्कल है, सर्कल के अंदर क्या होगा, फोर्टी एट। तो option number, option number D is correct. Question number four, ये एक स्क्वायर है, स्क्वायर के बाहर चार नंबर है और मिडिल में एक है। तो thirty six, sixty four, twenty five, forty nine, twenty six, nine, twenty five, sixteen, eighty one, twenty one, twenty five, one forty four, thirty six, sixty four question mark. तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ में देखिए क्या है, थर्टी सिक्स प्लस ये, ये जो फर्स्ट सर्कल है इसका बाहर जितना है सब लोग, सबको हम लोग क्या करेंगे, पहले ऐड करेंगे, रूट ओवर रूट देके ऐड करेंगे। Root over thirty six plus root over sixty four plus root over twenty five plus root over forty nine. ये देखिए रूट ओवर थर्टी सिक्स, इसको भी रूट ओवर करेंगे sixty four, twenty five, forty nine. तो इसको देखिए रूट ओवर को हम लोग ये करने से क्या देखिए six square is equal to thirty six, तो स्क्वायर और रूट ओवर कर जाएगा तो क्या होगा सिक्स प्लस यहाँ में देखिए root over sixty four, sixty four eight square, eight square करने से eight square is equal to sixty four, तो ये रूट और स्क्वायर काटा तो ये क्या होगा एट। तो यहाँ में देखिए रूट ओवर ट्वेंटी फाइव है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं फाइव स्क्वायर, तो स्क्वायर और रूट ओवर कर जाएगा प्लस फाइव। तो यहाँ में क्या है रूट ओवर फोर्टी नाइन, sorry root over seven square, seven square is equal to forty nine, तो स्क्वायर और रूट ओवर कर जाएगा तो कितना होगा सेवन। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये चार नंबर को ऐड कर देंगे, तो एट सिक्स एट फाइव और सेवन, इसको ऐड करने से कितना होगा ट्वेंटी सिक्स। ये देखिए मिडिल का ये ट्वेंटी सिक्स मिल गया। तो इसको भी ऐसे करेंगे, root over nine plus root over twenty five plus root sixteen plus root eighteen eighty one. तो इसका हम क्या कर सकते हैं, थ्री स्क्वायर स्क्वायर रूट कर जाएगा, यहाँ में root over five square plus root over four square plus root over nine square. तो क्या है three plus five plus four plus nine, तो ये ऐड करने से कितना होगा ट्वेंटी वन, ये ट्वेंटी वन। तो अभी इसको देखिए, देखिए root over twenty five plus root over one four four plus root over thirty six thirty six plus root over sixty four. तो इसको देखिए, तो ये हम क्या लिख सकते हैं, five square plus one forty four is equal to twelve square plus ये थर्टी सिक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, six square plus sixty four को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एट स्क्वायर। तो स्क्वायर और रूट कट जाएगा, तो हमें क्या होगा five plus twelve plus six plus eight, और ये ऐड करने से कितना होगा ट्वेल्व फाइव सिक्स और एट ऐड करने से थर्टी वन। तो ये मिडिल में क्या होगा थर्टी वन। तो option number, option number D is correct. Question number five, ये, ये भी सेम ही है, ये एक सर्कल है, सर्कल का बाहर देखिए twenty five hundred twenty five hundred middle में सिक्स। तो इसको कैसे हल करें, देखिए ये एसएससी exam में आया था टू थाउजेंड में। तो इसका solution देखिए, ये भी एकदम इजी है। तो एट फर्स्ट ट्वेंटी फाइव, तो root twenty five plus root hundred plus root twenty five plus root hundred. तो इसका हम क्या लिख सकते हैं, root over five square plus root over ten square plus root over five square plus root over ten square. Ten square is equal to hundred, five square is equal to twenty five. तो ये रूट और स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ में क्या five plus ten plus five plus ten, ten ten twenty और टेन थर्टी, यहाँ में थर्टी। ये थर्टी को हम लोग क्या करेंगे अभी फाइव से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा सिक्स, ये देखिए सिक्स। तो इस, इसको भी हम लोग ऐसे करके देखेंगे, तो twenty five root twenty five plus root eighty one plus root thirty six plus root twenty five. तो इसको क्या होगा फाइव, यहाँ में होगा क्या नाइन नाइन जा एट्टी वन, तो नाइन प्लस यहाँ में होगा सिक्स, यहाँ में क्या होगा फाइव। तो इसको ऐड करने से कितना होगा total twenty five, twenty five, twenty five से फाइव से डिवाइड कीजिए कितना होगा is equal to five, ये देखिए फाइव।
तो इसको भी हम लोग ऐसे करेंगे, root twenty five twenty five twenty five twenty five plus root twenty five plus root twenty five plus root twenty five. तो root twenty five is equal to हम लोग क्या फाइव, इसको five plus five plus five, इसको ऐड करने से कितना होगा ट्वेंटी, ट्वेंटी को फाइव से डिवाइड करने से इज इक्वल टू फोर, ये देखिए फोर। तो सेम ऐसे करके हम लोग इसको भी करेंगे। तो इसको देखिए root forty nine plus root nine plus root sixteen plus root thirty six. तो देखिए इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, root seven square plus root three square plus root four square plus root six square. तो स्क्वायर और रूट ओवर कट जाएगा। तो यहाँ में क्या seven plus three plus four plus six, तो six four ten thirteen twenty, twenty इसको हम लोग क्या करेंगे फाइव से डिवाइड, क्या होगा फोर। तो इसका जो मिडिल में क्या होगा, मिडिल में होगा फोर, तो मिडिल में होगा फोर। तो इसका जो answer option number C is correct. तो फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you for watching.